हाई आप सभी का हमारे इस सेशन में स्वागत है बहुत दिनों के बाद आज मैं लॉंग वीडियो लेकर आया हूँ जिसके कारण आप सभी को मुझे लग रहा था कि इस वीडियो से आप सभी को बहुत ही जादा और बहुत ही अच्छी नॉलेज मिलने वाली है इसलिए मैं आप सभी के बीच में बहुत लॉंग टाइम के बाद लॉंग वीडियो लेकर आया हूँ जिससे कि आप इस वीडियो को फूल फूल वाज करेंगे तो आप सभी को बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें मोटिवेशन और इसमें से अच्छी इंपरमिशन मिल सकती है तो दोस्तों आज मैं बताने वाला हूँ इस चीज के बारे में कि जिससे कि आप सभी का जो अलग-अलग थिंकी है यानि कि हम इस्टड़ी करते हैं या कोई भी अधर वर्क करते हैं उन वर्क के साथ साथ में हम अपने जॉब सेशन की तयारी करते हैं तो उसी जॉब सेशन को मैं बता रहा हूँ कि जिस तरीके से हम जॉब सेशन की तयारी करते हैं तो उस सेशन में मैं एक डिविजन बताने वाला हूं जिसका लोग बहुत ही ज्यादा कोशिस करते हैं उसमें आगे बढ़ने की और उसमें जॉब पाने के लिए तो जिसका बता रहा हूं की RRB यानी की रेलवे एक ऐसी प्लेटफा में इसमें हर कोई बंदा चाहता है कि हमें इसमें क्या हो जॉब मिल सके तो मैं उसी जॉब को उसी में इंट्री कैसे मिले और क्या-क्या उसमें अच्छी तरीके से प्रोक्स्वेक से क्या-क्या कैसे की ज इसी चैनल पे आप सभी को रेलवे से डिटेट अलग अलग इंफर्मिशन मिलती रहेंगी तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि रेलवे में जॉब पाना बहुत ही मुश्किल है और उसमें बहुत सारे इस बाइकेंसी को रोक दिया गया है और उन्हीं बाइकेंसीयों के वज़ इस चैनल पे डिटेल में साट साट वीडियो में सीखने वाले हैं और जानने वाले हैं तो जैसे कि आज मैं एक इंफर्मिशन बता देता हूं कि जब भी हम रेलवे के तयारी करते हैं या कोई भी हम रेलवे के हिजाम देते हैं तो उसमें ध्यान रहे कि हमें जाहिर सी बात तो इस तरीके से पांच स्टेप में जब हम पेपर सॉल करते हैं तो इस तरीके से पांच स्टेप में जब हम पेपर सॉल करते हैं तो इसमें अधिकतर करके लोग उसे माइनस मार्किंग को जिसे क्या होते हैं छट जाते हैं तो उसमें अगर आप उसमें जब छटने की चांसे सरती है तो आप उसी के माध्यम से कहीं पर कोई भी टेकनिकल हैंड अगर इसकी सीख लेते हैं साथ साथ में तो आप उस जो आप मार्किंग को जिस जो आपका मार्क्स जो कम होता है वो क्या होग कि उसके माध्यम से आपका माक्स क्या होगा कवर कर सकता है तो दोस्तों इसी सारी चीजों का बात का ध्यान रखिए और जैसे आप त्यारी करते हैं उसी के साथ में आप वह भी कोई एक हैंड इसकी ले सकते हैं तो उसका वहां पे जो माक्स होता है एड हो जाता है जैसे कि ख अप्रेंटिज यानि कि यह क्या वती ट्रेनिंग होती है उसी ट्रेनिंग के माध्यम से लोग अलग-अलग अपने जरीय अलग-अलग कारे करते रहते हैं तो दोस्तो मैं बता दूं कि आप पहले हैंड कोई भी तयार कीजे फिर मैं आप सभी को और भी आगे का प्रोसेस बताने वाला हूं दोस्तों बस मैं आज के वीडियो में इतना ही बताने वाला हूं कि आप अगर कोई भी चीज के बारे में वर करना चाहते हैं या उसके बारे में इस्टड़ी करते हैं तो उसके साथ सथ में जिस चीज की तयारी करते हैं उस चीज का हैंड इसके रहना बहुत ही ज़रूर है औ ताकि आप सभी को उसका आगे उसका क्या हो इंफॉर्मेशन आशी तरके से मिल सकती है तो चलिए हम अपने वीडियो को यहीं पर इंट करने से पहले आप से छोटी से रिक्वेश्ट करेंगे कि रेल्वे की ऐसे ही जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जालत जाते हैं अपने फ्रेंड सब्सक्राइब में सेर केजिए थैंक यू थैंक यू